हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन से जुड़ी महत्वपूर्ण खबर लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूँ। जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल को रीड किया होगा, देखा होगा। बात करूंगा पहले कर्मचारी चयन आयोग के बारे में। जी हाँ, SSC यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने आज जो है कैलेंडर जारी कर दिया है। आगामी आने वाले दिनों में भर्तियों को, परीक्षाओं को लेकर कैलेंडर जारी कर दिया गया है SSC की तरफ से। आखिरकार यूपी ट्रिपल एस सी कब जारी करेगा अपना नया कैलेंडर? जैसा कि कुछ भर्तियां आगे बढ़ चुकी हैं यूपी ट्रिपल एस सी में। अब लगातार यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों को लेकर के आज जो है माननीय मुख्यमंत्री को भी पत्र लिखा गया, जिस प्रकार से दरोगा भर्ती की परीक्षा को कैंसिल करने को लेकर के अभ्यर्थियों द्वारा लिखा गया था लेटर। अब माननीय मुख्यमंत्री को भी एक लेटर लिखा गया है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन की भर्ती परीक्षाओं को लेकर के, रिजल्ट को लेकर के। लेकिन क्या कुछ खबरें हैं, पहले SSC के संबंध में बात कर लेते हैं। यहाँ से आज की नोटिस है, आप सभी लोग यहाँ से देख सकते हैं। Tentative annual calendar of examination for the year twenty twenty one twenty twenty two, है ना, 2021-22 का जो tentative annual calendar of examination जारी कर दिया गया SSC की तरफ से। जैसे आप सभी लोग देख सकते हैं, एग्जामिनेशन का पूरा यहाँ पर इंफॉर्मेशन जारी कर दिया गया है। सीजीएल से लेकर के आपके सभी परीक्षाओं को लेकर के पहले नंबर पर देख सकते हैं सीजीएल का ही है। Staff selection commission tentative calendar of examination for the year दो हज़ार इक्कीस बाईस, sorry, combined graduate level examination 2021 tier two one CBT mode. आप देख सकते हैं तेईस तारीख एडवर्टाइजमेंट जो जारी होगा, डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट तेईस तारीख को इसका एडवर्टाइजमेंट जारी किया जाएगा और क्लोजिंग डेट रखी गई है तेईस जनवरी 2022 last date of exam April 22, है ना। वहीं सी एच एस एल का आप देख सकते हैं, वो सी एच एस एल की बात कर ले तो एक तारीख से शुरू होगा, एक फरवरी 2022 से आपका ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा और जो सात मार्च 2022 तक चलेगा और परीक्षा मई दो हज़ार सॉरी मई बाईस दो हज़ार बाईस में होगी। एम टी एस की बात कर लें, नॉन टेक्निकल स्टाफ सेक्शन, तो यहाँ टायर वन एग्जामिनेशन जो उसका विज्ञापन है 22 मार्च को जारी किया जाएगा और 30 मार्च तक इसका लास्ट डेट होगा। एग्जामिनेशन की अगर बात कर लें मल्टीटास्किंग की, तो उसका एग्जामिनेशन जून 2022 में होगा। वहीं selection post examination phase tenth की बात कर लें तो वो आपका जो है 10 मई को विज्ञापन जारी किया जाएगा और 9 जून तक इसका विज्ञापन लिया जाएगा, ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा और जो है एग्जामिनेशन जुलाई 2022 में होगा। अब देखते हैं recruitment of head constable ministerial in Delhi police examination 2022, इसका ऑनलाइन आवेदन 17 मई 2022 से शुरू होगा और 16 जून 2022 तक चलेगा। एग्जामिनेशन इसका सितंबर माह में कराया जाएगा, यानी अगस्त में कोई एग्जामिनेशन नहीं है।
इसी प्रकार के आगे देख सकते हैं recruitment of constable driver in Delhi police examination 2022, उसका ऑनलाइन आवेदन 27 जून से शुरू होगा और छब्बीस जुलाई तक चलेगा। एग्जामिनेशन इसका अक्टूबर में होगा। अब हम देखते हैं recruitment of head constable A W A P T P O in Delhi police का एग्जामिनेशन, वो 4 जुलाई को आपका ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा और 3 अगस्त तक चलेगा, है ना, और एग्जामिनेशन नवंबर में होगी। इसी प्रकार से देखते हैं sub inspector in Delhi police and central arm police exam forces examination 2022, इसका विज्ञापन जो जारी किया जाएगा, ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा और 14 देख सकते हैं अगस्त से लेकर के 13 सितंबर 2022 तक। एग्जामिनेशन दिसंबर में होगा। वहीं जिन junior Hindi translator, junior translator and senior Hindi translator examination, इसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो 22 अगस्त से शुरू होगा और 21 सितंबर तक चलेगा। इसका भी एग्जामिनेशन 22 में ही होगा, 2022 दिसंबर में। Scientific assistant in IMD examination 2022, इसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो 29 अगस्त से शुरू होगा और 28 सितंबर तक लिया जाएगा। जनवरी 2023 में इसका एग्जामिनेशन होगा। Recruitment of MTS civilian in Delhi police examination, इसका ऑनलाइन आवेदन होगा वो अक्टूबर में शुरू होगा, यानी 11 अक्टूबर से शुरू होगा और 15 नवंबर तक चलेगा। एग्जामिनेशन फरवरी 2023 में होगा। इसी प्रकार से आगे देख सकते हैं, आगे अगर देखा जाए तो जेई की civil mechanical electrical and quality quality servicing and contract examination, इसका पेपर जो फर्स्ट होगा वो मार्च 23 में होगा और ऑनलाइन आवेदन 28 नवंबर से शुरू होकर के 27 दिसंबर तक चलेगी। इसी प्रकार से स्टोनोग्रो स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी एग्जामिनेशन, उसका ऑनलाइन आवेदन 5 दिसंबर को शुरू होगा और 31 दिसंबर तक चलेगा। एग्जामिनेशन अप्रैल 2023 में है। और वहीं recruitment of constable executive male female in Delhi police examination, उसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो 9 जनवरी 2023 को शुरू होगा और बारह फरवरी तक चलेगा 2023 तक। मई में इसका एग्जामिनेशन होगा। इस प्रकार से देखते हैं GD constable central arm police forces C F F N I S S F and rifle G D in Assam rifle examination 2022, इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। अब अगले साल यानी 23 में आएगा, 2022 में नहीं आएगी, 23 में आएगा, जिसका ऑनलाइन आवेदन 22 फरवरी से शुरू होकर 31 मार्च तक चलेगा और एग्जामिनेशन जून 2023 में होगा। यानी आप देख सकते हैं पिछले अब आगे आने वाले डेढ़ साल की एग्जामिनेशन को लेकर के पूरी तरीके से तिथियां तय कर दी गई हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग क्या इस पर अमल करेगा? जिस प्रकार से स्टाफ सिलेक्शन ने जारी किया है आपका कैलेंडर, क्या उत्तर प्रदेश भी ऐसे जारी करेगा? लेकिन ऐसा कुछ होना क्या संभव है? इस पर अनुमान लगाना एक बहुत बड़ा जो कहा सकता है कि एक गेम है, क्योंकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अपनी कार्यों को लेकर के, अपनी कार्यों की शिथिलता को लेकर के लगातार बदनामी झेल रहा है। साथ में सरकार की भी बदनामी इससे काफ़ी ज़्यादा हो रही है। क्या कारण है? शासन से दिक्कतें हैं कि कर्मचारी चयन आयोग यानी SSC की तरीके से ये कर्मचारी यहाँ पर काम नहीं कर पा रहे हैं, क्या कुछ दिक्कतें हैं, अब ये तो आयोग ही बता पाएगा फाइनली तौर पर। लेकिन रही बात आपके एग्जामिनेशन शेड्यूल को लेकर के, जो पूर्व में शेड्यूल जारी किए गए हैं उसके अकॉर्डिंग एग्जाम आपको पता होगा जनवरी फरवरी से स्टार्ट होंगे। रही बात कैलेंडर को लेकर के, तो अभी भी कोई कैलेंडर को लेकर के तिथियां तय नहीं की गई हैं और केवल केवल अब स्वास्थ्य कार्यकर्ता का भर्ती प्रक्रिया चल रहा है। और आपको पता होगा परसों जो है एग्जामिनेशन भी है आपका जेई का चार सौ नवासी पदों के लिए उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एग्जामिनेशन है। तो काफ़ी दिनों बाद एग्जामिनेशन भी हो रहा है, है ना। आपको पता होगा अगस्त में पीएट का एग्जाम हुआ था, उसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी दूसरा लिखित परीक्षा कराने जा रहा है। नहीं, उसके पूर्व बाद जो है आपकी पता होगा लोअर पीसीएस का मेंस का एग्जामिनेशन हुआ था। यानी पिछले तीन से चार महीने में केवल और केवल तीन परीक्षाएं आयोजित हो पाएंगी, क्योंकि दो तो हो चुकी हैं, अभी एक उन्नीस तारीख को है, उसको एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। लेकिन कैलेंडर को लेकर के जिस प्रकार से आयोग अभी भी लेट लतीफ़ी का काम कर रहा है, चाहे जो भर्तियां हैं आने वाली हैं, आप जो है आपने देखा होगा कि साल भर पहले, छः महीना पहले किस प्रकार से बातें कही जा रही थी कि पेट का हम लोग जैसे ही पेट का रिजल्ट जारी करेंगे और जो फॉर्म होंगे वो जल्द से जल्द शुरू होंगे और एक हफ्ते के भीतर भीतर रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। पचास हज़ार भर्तियां होंगी, पैंसठ हज़ार भर्तियां होंगी, लेकिन दूर तलक इस सब बातों पर कहीं भी किसी प्रकार कोई भरोसा करने वाला नहीं है। तमाम विभागों में भर्तियों को लेकर के बात कही जा रही थी, लेकिन अभी कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं निकल के आ रही है कि क्या यूपी ट्रिपल एस सी आगामी आने वाले दिनों में भर्तियों में तेजी लाने वाला है। आज कुछ इन्फॉर्मेशन थी रिजल्ट को लेकर के, लेकिन रिजल्ट भी आज जारी नहीं हो पाया है। देखते हैं कल कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सकती है आपको खुशखबरी रिजल्ट को लेकर के, चाहे जूनियर असिस्टेंट की भर्ती को लेकर के विशेष तौर पर रिजल्ट की बातें चल रही हैं और इसका रिजल्ट जारी किया सकता है। और जिसमें टाइपिंग टेस्ट 2019 का हुआ है उसका रिजल्ट जारी होने के चांसेस ज़्यादा बन रहे हैं। तो ये कुछ अपडेट थी जो आज यूपी ट्रिपल एस सी और कर्मचारी चयन आयोग के संबंध थी। आई होप खबरें आपको अच्छी लग रही होंगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।